हेलो दोस्तों दोस्तों एक फिर से स्वाग गया थे आपकी चैनल पोटल एक्स्वेस में दोस्तों आज हम सिखेंगे सुमिता और ओरा क्लास 11 का चैप्टर स्ट्रिंग मैनिपुलेशन या मनिपुलेशन जो भी आप सोत कह लीजिए का कुश्यन नमबर 1 ठीक है तो अगर आप आपको इस कुश्यन का एंसर रिटेन फॉर्म में चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट पर जा सकते हैं वेबसाइट के लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं आज कुछ नया सिखते हैं जैसा कि देख रहे हैं मैं अपना इडियल पाइफन में सब कुछ पहले से लिख लिए हूं ताकि वीडियो ज्यादा लंबा ना हो ठीक है आपको मैं जल्दी जल्दी बता जेता हूं और वीडियो ज्यादा लंबा भी ना हूं क्या कहा रहा है राइड प्रोगांब यहां इसपेस होगा अफर दे ए्रिया कोड एंड दे टेक्स्ट्ट एंड नेक्स्ट त्री नमबर मालब कि क्या बोलता है जो पहले तीन डिजिट होंगी उसके बाद ना जो नमबर होगा वह एरिया कोड होना सभी है है मनोब कोई होगा format यह है तो उसमें बिजैसा बोल ला प्रोग्राम वे अपनाना है को क्या करना है दिस्प्लेजेद इप्थ फोन नंबर इंटर इस वैल इपड़ पॉर्मेट और नॉट ए इस प्रिंट करा लें है जो नंबर है विद डैसे के साथ जो इंपूट हुआ है मैं यूजर ने जो इंपूट किया है वो वैलेट फॉर्मिट पे हैं कि नहीं है तो उसके लिए हम देख लेते हैं क्या प्रोग्राम है थोड़ा से लंबा प्रोग्राम है आपको समझना पढ़ेगा सबसे पेल एक नम नाम का वरियाबर का ना इंपूट कराना है तो टू डैसे भी इनपूट कराने हैं इंपूट लाएंगे तो इंपुट लाएंगे इंटरफ पोन नंबर हैं अप्र हम गए Ingल को इसे यह फोन है तो फोन में कितने लिटर से इसका अगर हम लेन निकालें तो किना आएगा फाइब थीक है तो इसे वह किसी भी स्ट्रिंग का लेन निकलता है और इसमें बोल लाया कि ना कि टूट्स टीजिट कोई नंबर होगा और टूटस भी रहेंगे तू इतना हो जाएगा टेन प्लस टू किना घृद्ट डगा लगा इस लेन नम एकककौलर कोटो 2 रहा तो क्या हो जाना चाहिए यहां इल्स अब यहां नीचे दिखेंगे एक विच देंगे अगर यह नहीं हुआ ःसे पाइसनल देखेगा इसको तो फरीनट हो जाएगा its नमबर अगर यही रहा तो आगे चेक करेगा फिर आगे क्या हुआ तो आगे चेक करेगा फिर क्या करेगा इफ नम इंडेक्स नंबर 4 से 7 के बीच में अगर कोई डिजिट है तो फिर वह आगे चेक करेगा अगर इंडेक्स 7 पर तो आपको मालू है इंडेक्स 4 से 7 इसलिए लिखा गया कि त्यूंकि पाइफन ना इसको 4 से लेके 6 तक ही करता है सेवन को रीड नहीं करता है एक बढ़ा के लिखते हैं ठीक है आपको मालू होना चाहिए और आपको सायद यह मालूम भी होगा चेप्टर 4 में है यह मलब कि कंडेशनल इंडेटिव स्टेट्मेंट की चेप्टर में है तो उसमें इसमें चिक करेगा अगर इंडेक् इंडेक्स सेवन पर कोई डैस है तो आगे चेक होना चाहिए कि इंडेक्स 8 से 13 मलब यह तो हम लोगों मालूम है कि यह 12 वक्षी है तो एक बढ़ा के लिखेंगे ताकि पूरा हम चेक करें तो इंडेक्स 13 तक 12 तक ही चेक करेगा अगर कोई डिजिट है तो आगे चेक होना में कि नहीं है तो होई है यह पर इसव कह लिखें नमबर नहीं सो अगर यहां पर घटनबड़ हुआ तो किनवेलेट थिर इल्स पृतिARS पर बूड़ हुआ यहां पर conduct आटि इंवेलेट अगरर यहां पर करण बढ़़ हुआ तो यहां पर रगा तो इस पृतिन अवरš。」 न बूलाते हो फिस two dash के साथ हमको input करना है तो जैसे को इन नंबर मैं ले लेता हूं 99 पर ले सिम्प्ली समझते हैं 99-999-1999 फिर प्रोड इजी जो एडिया घुट होना चाहिए तो 999 जीए है दिखते हैं यह वालिट है कि इनवालिट है है यहां पर प्रिंट हो गया इन्वाइरिट थी के एक बाद फिर एन्यदर एक्जामपत समझते जो हम इन्वेलेड इसमें डालेंगो ठीक है तो इसमें 111- ds यहां एक बार 2,3,4,5,2,3,4,5 ऐसे बार 1 dash औल लगा देते हैं देखते हैं कि इनलीड बताता है, कि भैरी बताता है तो हो क्या रहा है देखते हैं सबसे पहले जो इंपुट किया हमने वह यहां पर आया तो यहां तक कंडिशन सही हुआ कि वहां 12 डिजिट है यहां पर भी डिजिट कितने हो रहे हैं 123456789101112 ठीक है तो यहां पर भी कंडिशन सही हुआ फिर आगे चेक करेंगा कि यह तीसे जो इंडेक्स नमबर 3 है उस पर क्या बोलते हैं डैस है कि नहीं है तो यहां पर चेक किया इंडेक्स नमबर 3 क्या हुआ जीरो पहले जीरो हुआ फिर यह 1 हुआ यह फिर 2 हुआ यह 3 हुआ इंडेक्स नमबर 3 पर दैस है यहां तक कंडिशन सही हुआ फिर उसकी बाद आगे चेक करेंगा कि जो इंडेक्स नमबर 4 से 6 तक है इस डिजिट है कि नहीं इस डिजिट आपको मालू होना चाहिए कि यह यह चेक करता है यह फंक्शन होता है कि चेक करता है कि जो स्ट्रिंग है वो डिजिट है कि उसमें डिजिट है कि नहीं है तो यहां पर इंडेक्स नमबर 4 से 7 तक 6 तक तो इंडेक्स नमबर 4 यहां से स्टार्ट होगा 3 पहले था तो 4 5 6 तो यहां तक डिजिट है तो यहां पर आगे चेक करेगा यह तो कंडिशन फिर सही हो गया पिर आगे चेक करेगा कि बहुत नुपर 5 पर पर डया इस है कि नहीं है तो इंडेक्स नम्बर 7 देखें कहा पर यहां जो फिर 2 खिलागे शुर से बहुत है और इस देतरों कि 7 पर घ्र दे तर सुन हैं कि वहालब नुमेरिक वैल्यू है कि नहीं है तो यहां पर दिखते हैं तो यहां इंडेक्स नमबर 8 पर ही न यहां पर डिजिट है ही नहीं यहां डबल डैस में लगाया था तो यहां तो यह condition गलत हो गया तो यह condition जब गलत हुआ तो यह सिधह यहां पर जाएगा इस बाई may इस बाई एस में print हो जाएगा कि इट इस नट वैलिट नमबर तो यह आगे चेक करेंगा कि यह सब है की नहीं है डैक्ट यहां पर आजेगा इल्स अफ़ी प्रिंट होजाएगा जैसे इस नाट वैलेट नंबर एक फिर एक्जामपल की फिर समझते हैं तो इस बाद कोई भी नंबर डालते हैं 12345 टिक है डैस 998 टैस 7775 दिखते हैं इंटर प्रेस करते हैं क्या दा है इस वैलेट फॉर्म में इस बाद इन वैलेट डालते हैं इसा कोई स्ट्रिंग के फॉर्म में रागते हैं जैसे पी आर नहीं पी ए टी एच पार्थ नहीं पार्थ टी एच वा डैस लेट पार्थ वा ला तीक है तो दिखतेंग आता है कि नहीं इस नौट वैलिट क्योंकि यहां पर ही जब लेनी कि मैंने 12 डीट का नेखा था यहां बस मैंने लेड 10 का ने लिखा था ठीक है तो इस वाज़ेसे यह पूरा नहीं हुआ तो कंडिशन यहां पर चेक है वावलग कि हर एक एक बात पाईथन ना चीक करता है पहले यह condition सही हुआ तो फिर यह condition चेकर रहेगा यह condition सही हुआ तो फिर यह condition गलत हो गया तो फिर यह इंब आकर प्रिंट हो जाएगा कि यह not validate number है तो उमिद करता हूं दोस्तों आपको यह video समझ मैं होगा और आपको यह question भी समझ मैं होगा ऐसे वीडियो और भी देखने के लिए तो आज की वीडियो में से इतना ही thank you